हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका कविता के किचन में। तो आज हम बनाने वाले हैं शादियों में बनने वाला moongdal ka halwa. बस आप halwa बनाने की ये एक ट्रिक सीख जाओ तो चाहे फिर मूंग दाल का हो, चाहे सूजी का हो या फिर चाहे aate ka halwa हो, आप कोई भी halwa चुटकियों में बना सकते हो। तो halwa बनाने के लिए सभी चीज़ों का मेजरमेंट परफेक्ट होना चाहिए। अगर आपका मेजरमेंट ऊपर नीचे हो गया ना तो halwa भी ऊपर नीचे हो जाएगा। तो मूंग दाल, शक्कर और घी तीनों का ratio one is to one is to one रखा है। इसके साथ मैंने एक टेबलस्पून सूजी लिया है यानी कि रवा, और एक टेबलस्पून मैंने besan लिया है। सूजी और besan को ना भूलिएगा, उससे ना हलवाई जैसा परफेक्शन आएगा। उसके साथ मैंने dryfruit लिया है। तो इधर मैंने पॉलिश वाला मूंग दाल लिया है, इसलिए उसको धोने की कोई ज़रूरत नहीं है। मूंग दाल को हमें मीडियम फ्लेम में ही रोस्ट करना है। बस गैस का फ्लेम फास्ट नहीं रखेगा, नहीं तो ये जल जाएगा। तो हमें कंटिन्यू इसको हिलाते रहना है। और इसका ना अभी कलर भी चेंज हो गया है। कलर चेंज होते ही तुरंत ही गैस का फ्लेम बंद कर दो, इसको ठंडा करने के रख दो। मूंग दाल पूरी तरह से ठंडा होने के बाद इसको मिक्सी जार में डाल दो। अभी मिक्सी जार में डालते ही इसको ना दरदरा पीसना है, उसका ना पूरा पाउडर नहीं बनाना है। जैसे सूजी रहता है ना, बस उस तरह दरदरा होना चाहिए, हाथ में ना थोड़ा सा लगना चाहिए। तो मैं मूंग दाल अभी दूध में बना रही हूँ। तो इधर मैंने एक कप चीनी लिया है, तो इसके साथ मैंने तीन कप दूध लिया है, यानी कि रेशो थ्री इस टू वन रखना है। आप चाहे तो पानी में भी बना सकते हो, पर दूध वाला moongdal ka halwa का टेस्ट ना बहुत बढ़िया आता है। तो इसके अंदर मैं डाल रही हूँ केसर वाला फूड कलर। अगर आपके पास केसर है तो आप किसके जगह पे केसर भी डाल सकते हो। इसके अंदर जाएगा एक कप पूरा चीनी। अब बस हमें ना अभी दूध को गर्म करने के लिए रख देना है। जब भी ना चीनी पिघल जाए ना तब तक हमें इसको गर्म करना है। तो चीनी पिघलते ही गैस का फ्लेम बंद कर देना है। तो आओ अभी हम बनाते हैं moongdal ka halwa. तो इधर मैंने दो चम्मच पहले घी ले लिया है। घी ना एक साथ नहीं डालना है। उसके अंदर जाएगा एक टेबलस्पून सूजी। सूजी ना हमें हल्का सा रोस्ट करना है, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए ना, थोड़ा सा वाइट, उसके बाद डाल देना है एक टेबलस्पून besan. तो besan और सूजी से ना हमारा halwa ना बहुत बढ़िया बनेगा और स्मेल और टेस्ट में भी पूरा halwa जैसा आपको लगेगा भी नहीं कि घर पे बनाया है। तो besan ना पूरी तरह से घी में घुल जाने के बाद इसके अंदर हम डाल देंगे दरदरा पिसा हुआ मूंग दाल का पाउडर। तो मूंग दाल का जो पाउडर है उसको भी हमें थोड़ी देर घी में सेक लेते हैं। तो उसके बाद हम घी डालेंगे। तो मैंने ना इधर एक टेबलस्पून घी थोड़ा सा बचा लिया है, वो हम ऊपर से डालेंगे। तो अभी हमें इसको कंटिन्यूसली हमें घुमाना है। तो कंटिन्यूसली घुमाने के बाद ना इसका कलर चेंज होगा, पर ना हमें इसको गैस का जो फ्लेम है ना स्लो ही रखना है। फुल फ्लेम में पकाने से ना ऊपर से तो पक जाएगा पर अंदर से halwa कच्चा रह जाएगा। तो halwa बनाने के लिए हमें थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है। तो देखो धीरे धीरे ना इसका जो कलर है ना बिल्कुल हलवाई जैसा बन रहा है और उसका कलर भी चेंज हो गया है। जब इसका कलर ब्राउन हो जाए ना तभी हमें ऊपर से दूध डालना है। तो दूध ना हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है।
एक साथ दूध डालने से ना अंदर गुठलियाँ बन जाती है, इसलिए थोड़ा सा दूध डालो, उसको घुमाओ और थोड़ा सा दूध डालो और हलवे को घुमाओ। बस इस प्रोसेस को हमें धीरे धीरे करना है जब तक दूध ख़त्म ना हो जाए ना तब तक। तो हमें गैस का जो फ्लेम है वो स्लो ही रखना है, हमें एंड तक halwa स्लो फ्लेम ही पकाना है। बस धीरे धीरे करके ना मूंग दाल का जो halwa है दूध अंदर ऑब्जर्व हो जाएगा। जैसे ही दूध अंदर ऑब्जर्व हो जाएगा ना वैसे हमारा जो halwa पकता जाएगा। बस इसको ना हमें स्लो फ्लेम में कंटिन्यूसली हिलाना है। दूध ऑब्जर्व होते ही halwa बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस पाँच से सात मिनट लगेगा। बस आप ना इसको हिलाते रहो, घुमाते रहो, नहीं तो ना halwa चिपक जाएगा। तो ऊपर से जो बचा हुआ घी है ना वो हमें पूरा डाल देना है। ऊपर से घी डालते ही इसका जो टेक्सचर देखना है एक बिल्कुल रसीला और क्रीमी दिखेगा। तो मैं जब छोटी थी ना तभी मम्मी halwa बनाती थी, तो उसको देख के ना मैं भी बना लिया करती थी। तो मैं उसको ना एक क्वेश्चन पूछती थी कि हमें कैसे पता चलेगा कि halwa हो गया है या नहीं। तो उसने मुझे ना एक ट्रिक बताई थी। तो ये ट्रिक ना सभी हलवे, आप कोई भी halwa बनाओ, सूजी का, मूंग दाल का, aate ka halwa, तो ये ट्रिक सभी हलवे में काम आएगी, तो आप भी सीख लो। तो मम्मी ने मुझे बोला था कि जब भी ना जो halwa है ना पैन पूरी तरह से छोड़ देना, यानी कि जो halwa है पैन को चिपकना बंद कर देना, तभी समझ लेना कि halwa हो गया है। देखो मेरा जो halwa है ना पैन में से स्लिप हो रहा है, यानी कि halwa ना हो गया है। अभी मैं तो इधर मैंने ना एक प्लेट लिया है, तो प्लेट में ना हमें halwa डाल देना है। देखो पैन में चिपक नहीं रहा है, बिल्कुल पूरी तरह से स्लिप हो रहा है। अगर आप अगर आपका halwa इस तरह से प्लेट में स्लिप ना होना तो समझ लेना कि आपका halwa कच्चा है। तो आपको इसको और स्लो फ्लेम में इसको पकाना है। वैसे moongdal ka halwa ना सबसे ज़्यादा ना शादियों में बनता है, पर ना जब भी मेरे को घर पे खाने का मन हो ना तो मैं मूंग दाल का जो पाउडर है ना दरदरा पीस के रखती हूँ। जब भी खाने का मन हो ना मैं तुरंत ही बना देती हूँ। इस तो जब भी मैंने moongdal ka halwa बनाया था ना तभी गर्म था, तो मैंने इसको गर्म खाया था। उसका टेस्ट ना गर्म में बहुत बढ़िया आया था। थोड़ा सा बच गया था, मैंने फ्रिज में रखा था, तो ठंडा भी मैंने टेस्ट किया था, पर इसका जो मूंग दाल वाला टेस्ट और फ्लेवर जो स्मेल आता है ना वो मेरे को ठंडे में इतना नहीं आया, तो मैंने इसको ना फिर से रीहीट किया था ओवन में, उसके बाद मैंने खाया था। तो आपके घर पे ना कोई भी मेहमान आए हो ना तो प्लीज़ उसको गरम गरम सर्व कीजिएगा। अगर आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.